तो दोस्तों फाइनली James Cameron की Avatar the way of water box office पर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। इंडिया में इसने पहला वीकेंड जो है अपना पूरा कर लिया है और बहुत ही अच्छा परफॉर्म यह movie कर रही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि यह movie टू बिलियन डॉलर के आंकड़े को पार कर पाएगी या और भी कौन कौन से रिकॉर्ड यह सेट कर पाएगी। वीडियो को लास्ट तक आपने देखना है, तभी आपको पूरी यह समझ आएगी। तो सबसे पहले दोस्तों बता दें कि James Cameron ने इस movie को बनाने के लिए तेरह साल का जो है लंबा टाइम ले लिया है। तो हम इससे एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं कि movie में ज़रूर कुछ ना कुछ उन्होंने नेक्स्ट लेवल किया ही होगा। इससे पहले 2009 में अवतार movie को जो पहला सीरीज़ थी वो रिलीज़ हुई थी। उसके बाद अभी जाके इनका जो सेकंड पार्ट है अभी जाके आया है। और उस टाइम की हाईएस्ट जो टेक्नोलॉजी है उसको देखते हुए वह movie उस टाइम की टॉप movie बनी थी। और यह much awaited Avatar the way of water box office पर बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेगी। इसके, इससे इतनी तो उम्मीद की ही जा सकती है। दोस्तों, अभी की जो अवतार बनी है उसमें भी सेम सीजीआई का यूज़ किया है, पर उससे भी अच्छा यह सीजीआई आप बोल सकते हैं, क्योंकि 12 साल का अगर किसी ने टाइम लिया है तो ज़रूर उसमें कुछ न कुछ बहुत ही अच्छा ओह लेके आए ही होंगे। कुल मिलाकर कहें दोस्तों तो James Cameron आपको इस movie में एक नया एक्सपीरियंस देने वाले हैं। दोस्तों, इस movie को इंडियन ऑडियंस ही नहीं, वर्ल्ड वाइड लेवल पे भी ऑडियंस काफ़ी पसंद कर रही है। और दोस्तों, यही वजह है कि इस वीकेंड का जो कलेक्शन इसका निकल के आया है वह पेंडेमिक में किसी भी movie से बहुत ही अच्छा है। और यह तीसरा सबसे बड़ी ओपनिंग इस दौरान है। और दोस्तों, अगर बात करें इसकी कलेक्शन की तो यह 170 करोड़ के आंकड़े को टच कर चुकी थी और यह कलेक्शन सिर्फ तीन दिन के ही हैं और आने वाले टाइम में यह और भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी ऐसा माना जा सकता है, क्योंकि ऑडियंस की तरफ से इस movie को काफ़ी सारा सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि movie में काफ़ी अच्छी चीज़ें इसमें डाली गई है और बहुत ही अच्छी लेवल का सीजीआई भी इसमें यूज़ किया गया है। तो दोस्तों, देखने वाली बात यह होगी कि क्या यह movie क्रिसमस तक जो है इसी तरह जो है होल्ड करके रख पाती है या नहीं। तो ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बने बेल आइकन को दबा लीजिए। Thank you.